बच्चा चोरी की अफ़ाहों पर पुलिस अलर्ट स्पी राकेश रंजन ने आम लोगों से किया अपील शक में अनावस्यक नहीं करें किसी की पिटाई स्थानी पुलिस को करें सुचित सोशल मेडिया पर भ्रमित करने वाले पोस्ट डालने वालों पर रखी जा रही है पैनी नजर बच्चा चोरी की अफ़ाह इन दिनों कई राज्यों में फैली हुई है जिसका शिकार कई कमपनियों के कर्मी, सरकारी कर्मी और नए चेहरों को होना पड़ रहा है चत्रा जिले के कुछ थनक्षेत्र में पिछले कुछ दिनों से बच्चा चोरी की अफ़ाह से लोग सहमे हुए है स्कूल से लेकर टूशन तक अभिभावक खुद बच्चों को लाने ले जाने का काम कर रहे है दुकान आदी से सामान खरिदने जाने पर भी बच्चों को घरवाली रोक रहे है पिछले कुछ दिनों से हमें सुचनाय मिल रही है कि जिले के विविन चेत्रों में बच्चा चोर के आने के अफ़ाह फैल रही है और उसे लोग काफी उद्वेलित हो जा रहे है और किसी वंजान व्यक्ति को देखते हूं उनको घेर कर और उनसे साथ दुरेवहार करने की बात सामने आई है इसको लेकर मेरे दौरा सभी थाना प्रवारियों को अंचल निर्खशकों को तथान मुडल प्रिस अधिकारियों को निर्देशित किया गया है हर एक थाने में गाउं गाउं जाकर अवेर्नेस केंपेंच चलाया जाएगा और साथी साथ हम लोगों ने बोला है कि कंट्रोल रूम का नंबर और अफसर इंचार्ज का नंबर यह भी हर एक गाउं में उपलगत खराया जाए जादा कहीं पर भी इस प्रकार कोई अफवाय यदि आती है तो तुरंट वो पुलिस के पास पहुंचे और पुलिस उस पर रियक्ट करें आम लोगों से ही अपील रहेगी कि वो कानून को अपने हाथ में लें यदि कुछ भी उन्हें शक होता है और किसी पर भी कुछ इस प्रकार के शंका होती है वो तुरंट पुलिस को बता है चत्रा पुलिस तोरित है मुस्तैद है और उसको तुरंट जांस करके आवश्यक कर सबसे जादा जो अफ़ार पहलता है सर्व सोचल मीडिया के माजन के इस पर इसके लिए तो सबसे जाए है कि हर एक थाने चेतर में जो है और इनस केंपेंच चलाया जाएगा उसमें यही है कि जब तक कि कोई चीज वेरिफायर नहों जा तो तक आप उसे सोचल मीडिया वीडियो को डालने या शेयर करने और फरवार्ड करने के पहले उस वीडियो को वेरिफायर कर लें उसके सत्ता की जांच कर लें और उसके बाद ही जो से सोचल मीडिया पर डालें